Hi friends, welcome to Grow Education. तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जियोग्राफी का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक इंडियन रिवर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिससे कि हर एग्जाम में दोस्तों एक या दो प्रश्न इस टॉपिक पर जरूर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे कि आपका इस टॉपिक पर एक या दो नंबर है जो पक्का हो जाए। और हाँ, इस टॉपिक को आप कॉपी पेन लेकर नोट कर लीजिए, जिससे कि एग्जाम से पहले भी एक बार टॉपिक पर निगाह मार सको। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। फर्स्ट प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आंसर नील नदी। नेक्स्ट, किस देश में सर्वाधिक संख्या में नदी पाई जाती है? आंसर रसिया में 36 नदी। नेक्स्ट, विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है? आंसर क्या है? अमेजन नदी। नेक्स्ट, विश्व का सबसे बड़ा बांध किस नदी में बनाया गया है? आंसर यांगत्से रिवर में। नेक्स्ट, विश्व की सबसे छोटी नदी कौन सी है? Answer Roy river. Next, नदी को विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है? Answer potamology. Next, विश्व की सबसे प्राचीन नदी किसे माना जाता है? आंसर नील नदी को। नेक्स्ट है, यूरोप की सबसे छोटी नदी किसे माना जाता है? आंसर ओम्बला रिवर को। नेक्स्ट प्रश्न, क्या अमेजन नदी का पानी पीने लायक है? इसका जवाब है नहीं, अमेजन नदी का पानी क्या है? पीने लायक नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न, भारत की सबसे लंबी और बड़ी नदी कौन सी है? आंसर क्या है? गंगा नदी। नेक्स्ट, नदी का मुंह किसे कहा जाता है? नदी का मुंह वह स्थान जहां कोई नदी किसी झील, बड़ी नदी या सागर में प्रवेश करती है, उसे नदी का मुंह कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? Answer Yangtze river. Next, ब्रह्मपुत्र नदी को नर नदी क्यों कहा जाता है? इसका आंसर क्या है? हिंदू मान्यताओं के अनुसार इस नदी को ब्रह्म देवता का पुत्र कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत की सबसे खतरनाक नदी किसे माना जाता है? इसका आंसर है विश्वामित्र नदी को।
नेक्स्ट है, विश्व का ऐसा कौन सा देश है जिसमें एक भी नदी नहीं पाई जाती? आंसर सऊदी अरब। नेक्स्ट, किस देश को नदियों की भूमि के रूप में जाना जाता है? उत्तर है बांग्लादेश को। नेक्स्ट, विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? Answer Baikal lake. Next, विश्व की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? आंसर अमेजन नदी। नेक्स्ट, विश्व की सबसे प्रसिद्ध नदी किसे माना जाता है? आंसर यांगत्जे रिवर को। नेक्स्ट, दुनिया की सबसे खूबसूरत नदी कौन सी है? आंसर है नील नदी को दुनिया की सबसे खूबसूरत नदी माना जाता है। अब आ जाते हैं कुछ नदियों के उपनाम, जो कि भारत में जितनी भी नदियां हैं उनके उपनाम के बारे में पढ़ेंगे। तो वरदगंगा किसे कहा जाता है? गोदावरी नदी को। बिहार का शोक कोसी नदी को कहा जाता है। पुरुषणी किसे कहा जाता है? रावी नदी को। पवित्र नदी गंगा नदी को माना जाता है। बंगाल का सौरो किसे कहा जाता है? दामोदर नदी को। बिहार का सौरो कोसी नदी को। उड़ीसा का सौरो महानदी को। असम की जीवन रेखा किसे कहा जाता है? ब्रह्मपुत्र को। अभी है आंध्र प्रदेश की जीवन रेखा किसे? गोदावरी को। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा नर्मदा को कहा जाता है। केरल की जीवन रेखा पेरियार को। गोवा की जीवन रेखा मंडोवी नदी को। सिक्किम की जीवन जीवन रेखा तीस्ता नदी को कहा जाता है। लावणवती लूणी नदी। लाल नदी किसे कहा जाता है? ब्रह्मपुत्र को। विपाशा व्यास नदी को कहा जाता है। दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है? कावेरी नदी को। सदानवीर गंडक नदी को। वितस्ता झेलम नदी को कहा जाता है। आस्किनी चिनाब नदी को कहा जाता है। शतुद्री सतलुज नदी को कहा जाता है। तो दोस्तों आप इसको नोट कर लीजिएगा, ये पूरी नदियों के उपनाम है जो कि आ सकते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट है, किस नदी को पानी के पिता के रूप में जाना जाता है? इसका उत्तर है मिसिसिपी रिवर को। नेक्स्ट, भारत के दूसरे सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गोदावरी नदी। भारत की सबसे गहरी नदी कौन सी है? भागीरथी और अलकनंदा। विश्व की कौन सी नदी सबसे अधिक गहरी है? ये विश्व की आगी, इसमें क्या है? कांगो नदी कितनी है? 720 फीट। नेक्स्ट, मिस्र का वरदान किस नदी को कहा जाता है? नील नदी को। दक्षिण गंगा के रूप में किस नदी को जाना जाता है? गोदावरी नदी को। नेक्स्ट, भारत का नील नदी किसे कहा जाता है? ब्रह्मपुत्र नदी को। पांच नदियों की भूमि किसे कहा जाता है? आंसर पंजाब को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है। नेक्स्ट, यूरोप की सबसे खूबसूरत नदी कौन सी है? राइन नदी। नेक्स्ट, कृष्णा नदी पर कौन सा बांध बना हुआ है? अलमाटी। कृष्णा नदी पर अलमाटी बांध बना हुआ है। अभी हम करेंगे बांधों के नाम जिस जिस नदियों पे बने हुए हैं। तो शुरू करते हैं भारत के विभिन्न नदियों में बने बांधों के नाम। तो इसमें आ जाता है भाखड़ा नंगल बांध किस नदी पे बना हुआ है? सतलुज नदी पे। श्रीशैल श्रीशैलम बांध किस नदी पे है? कृष्णा नदी पे। बगलिहार बांध चिनाब नदी पर बना हुआ है। टिहरी बांध भागीरथी नदी पे। मैठूर बांध कहाँ है? कावेरी नदी पर। टिहरी बांध ब्रह्मपुत्र नदी पर। उरी हाइड उरी हाइड्रो हाइड्रोलिक बांध झेलम नदी पर। चांडिल बांध कहाँ पर है? स्वर्ण रेखा नदी पर। अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर। नागार्जुन सागर बांध कहाँ पे है? ये भी कृष्णा नदी पर बना हुआ है। हीराकुंड बांध कहाँ पे है? महानदी पर। उकाई बांध ताप्ती नदी पर बना हुआ है। गांधी सागर बांध नर्मदा नर्मदा नदी पर बना हुआ है। तो इन्हें भी नोटबुक में नोट कर लीजिए। अभी आ गया सरदार सरोवर बांध कहाँ पे है? ये भी नर्मदा नदी पर है। जौहर सागर बांध है चंबल नदी पर। महाराणा प्रताप सागर बांध व्यास नदी पर बना हुआ है। रणजीत सागर बांध रावी नदी पर। नारायणपुर बांध कृष्ण नदी पर बना हुआ है। निजाम सागर बांध है मंजजीरा नदी पर। कोयना बांध है कोयना नदी पर बना हुआ है, ये तो सेम है। इंद्रावती बांध है, ये भी सेम है इंद्रावती नदी पर। इनको याद रखने में प्रॉब्लम नहीं होगी ज़्यादा। धौली गंगा बांध कहाँ पे बना हुआ है? ये भी धौली गंगा नदी पर बना हुआ है। फरका बांध कहाँ पे है? गंगा नदी पर। श्री शैलम बांध कहाँ पे है? कृष्णा नदी पर। इडुकी बांध पेरियार नदी पर। तो इन सबको नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट आ जाता है, चिनाब नदी को किस राज्य में चंद्रभागा नाम से भी जाना जाता है? आंसर आ गया हिमाचल प्रदेश में। सतलुज नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तिब्बत के राक्षसताल में।
नेक्स्ट आ जाता है, सिंधु जल समझौता क्या है? यह समझौता भारत और पाकिस्तान के बीच 1960 में पानी के वितरण के लिए हुई थी। इस समझौते के अनुसार तीन पूर्वी नदी व्यास, सतलुज और रावी नदी का नियंत्रण भारत को दिया जाएगा तथा तीन पश्चिमी नदियों सिंधु, चिनाब और झेलम नदी का नियंत्रण पाकिस्तान को दिया जाएगा। नेक्स्ट आ गया, अलकनंदा नदी की सहा, दो सहायक प्रमुख नदियां कौन कौन सी है? इसका आंसर आ गया पिंडार तथा मंदाकिनी नदी। नेक्स्ट आ गया, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली द्वीप किस नदी में स्थित है? ये है ब्रह्मपुत्र नदी में स्थित है। अभी ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदियां कौन कौन सी है? इसमें आ गया ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदियां हैं दिबांग, लोहित, कमेंग, मानस, तीस्ता, सुबनसिरी, बराक, कपिली आदि ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदियां हैं। अभी आ गया, खून की नदी के नाम से किस नदी को जाना जाता है? इसमें क्या है? लोहित नदी को। बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? इसका भी आंसर है पद्मा नदी के नाम से। नेक्स्ट, महानदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? तो इसमें आ गया महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ के रायपुर के सिवाहा पहाड़ी से हुई है। भारत की ऐसी कौन सी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है? आंसर महानदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। नेक्स्ट आ गया, ये दोबारा आ गया, दक्षिण भारत के गंगा के रूप में किस नदी को जाना जाता है? कावेरी नदी को। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा किस नदियों के द्वारा बनता है? गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा बनता है। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? आंसर नर्मदा नदी को कहा जाता है। अनुवर्ती नदी किसे कहते हैं? वे नदियां जो पर्वत के निर्माण के पहले उस स्थान पर बहती थी तथा पर्वत के निर्माण के कारण अपने मार्ग को बदलकर अन्य मार्ग में, अन्य मार्ग से बहने लगती है, अर्थात अपना मार्ग पूर्व मार्ग के, पूर्व के मार्ग से बदलकर अन्य दिशा में बहना अनुवर्ती नदी कहलाती है। जैसे यमुना, बेतवा, चंबल, मध्य तथा भारत की लगभग सभी नदियां अनुवर्ती नदी प्रकार की है। नेक्स्ट, पूर्ववर्ती नदी किसे कहते हैं? पूर्ववर्ती नदी क्या है? वे नदियां जो पर्वत के निर्माण से पहले उस स्थान पर बहती थी तथा पर्वत के निर्माण के बाद भी पर्वत को काट कर उसी स्थान में घाटी में बहती है, अर्थात अपना मार्ग बिना बदले बहती रहती है, उसे पूर्ववर्ती नदी कहते हैं। जैसे क्या है? सिंधु नदी, सतलुज नदी, ब्रह्मपुत्र नदी, गंडक नदी तथा कोसी नदियां पूर्ववर्ती नदी, पूर्ववर्ती प्रकार की नदियां हैं।
अभी आ गया, किस नदी को खूनी नदी के नाम से जाना जाता है? इसमें आ गया दिल्ली के रोहिणी में बहने वाली एक नहर जिसे लोग खूनी नदी के नाम से जानते हैं, क्योंकि इस नदी के आसपास कई लोगों के शव मिल चुके हैं।